Hello friend, welcome to your channel Solution. आज हम बात करने वाले हैं आपके सिलेबस का एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है drug interaction, और इसके अंदर हम बात करेंगे Pharmacokinetic drug interaction क्या होता है और देखेंगे Pharmacodynamic drug interaction क्या होता है। वैसे तो आज के इस पार्ट वन में हम बात करेंगे specifically pharmacokinetic type of drug interaction की, लेकिन ब्रीफ में हम दोनों का इंट्रोडक्शन आज के इस वीडियो में देखेंगे। जैसा हम सबसे पहले करते आए हैं कि सबसे पहले टॉपिक को समझेंगे, टॉपिक क्या कहना चाहता है, उसके कुछ पार्ट्स को हम पॉसिबल वर्ड्स में ब्रेक करेंगे ताकि आपको कॉन्सेप्ट पहले से क्लियर हो सके कि आप आगे पढ़ने क्या वाले हैं। आज का जो टॉपिक है वो है Drug interaction, और Drug interaction के अंदर दो वर्ड दिया हुआ है, Pharmacokinetic और फार्माकोडायनेमिक। सबसे पहले हम देखते हैं Pharmacokinetic क्या होता है, फार्माकोडायनेमिक क्या होता है। अगर आप स्टार्टिंग से हमारे वीडियोस को देखते आए हैं तो आपको मालूम होगा, बट अगर आप डायरेक्टली आज के इस वीडियो को पहली बार ऐसे ओपन करके देख रहे हैं तो थोड़ा सा ब्रीफ में आपको बता सकता हूँ। और डिटेल से अगर आपको जानना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में आपको मिल जाएगा Pharmacokinetic Pharmacodynamic की लिंक, और आप यहाँ भी क्लिक करके देख सकते हैं कि Pharmacokinetic क्या होता है और फार्माकोडायनेमिक क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं अगर Pharmacokinetic की, तो Pharmacokinetic और फार्माकोडायनेमिक में जो दो वर्ड कॉमन है वह है फार्माको फार्माको। तो थोड़ी देर के लिए हम उनको स्किप करते हैं और हमारे पास सिर्फ दो वर्ड बचेंगे, काइनेटिक और dynamic. So pharmacokinetic means what does body do to the drug. Simple सा है, जब कभी भी हम कोई ड्रग लेते हैं और उस लिए गए ड्रग के रिस्पॉन्स में, उसके आंसर में हमारी बॉडी जो भी उस ड्रग के साथ करती है, तो इस तरह की स्टडी को हम बोलते हैं Pharmacokinetic स्टडी। अब क्वेश्चन ये उठता है कि बॉडी ड्रग के साथ क्या करती है। आपने आज तक देखा है कि ड्रग बॉडी के साथ जरूर कुछ ना कुछ करता है, आपकी तबीयत को ठीक करता है, कुछ अनवांटेड इफेक्ट शो करते हैं, बट क्वेश्चन ये कि बॉडी ड्रग के साथ क्या करती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहीं पे है, ड्रग को एक्शन देने के लिए बॉडी का रिस्पॉन्स करना बहुत जरूरी है और that is called pharmacokinetic. मतलब क्या होता है, जब हम कोई ड्रग लेते हैं, अगर ये टैबलेट हुआ तो वो डिसइंटीग्रेशन होने के बाद, डिसॉल्व होने के बाद अल्टीमेटली वो एब्जॉर्ब होगी, एब्जॉर्ब होगी आपके स्टमक में, उसके बाद स्टमक से मूव करता हुआ Absorption की ओर बढ़ेगा, मतलब बढ़ेगा स्मॉल इंटेस्टाइन की ओर से। फिर एक पार्ट में एब्जॉर्ब होने के बाद throughout the body distribute होगी और आपके metabolic site that is liver, और भी है बट इंपॉर्टेंट हमारा लीवर है, जहां पे ये ड्रग एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट होगा, कभी कभी इनएक्टिव में भी हो सकता है। इसके ऊपर भी हमने वीडियो अपलोड किए हुए हैं Metabolism की, वो सीरीज भी आप देख सकते हैं। और अल्टीमेटली ड्रग Metabolism होने के बाद मोर वाटर सोल्युबल में बनेगा और वहां से फिर यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाएगा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि जब हम ड्रग लेते हैं तो हमारी बॉडी उस ड्रग के साथ ए डी एम ई यानी कि Absorption, Distribution, Metabolism और अल्ट the last elimination का जो स्टेप है वो फॉलो करती है। तो Drug interaction में ये हो गया Pharmacokinetic. अब what is pharmacodynamic, जो आप पहले जानते थे, जब कभी भी कोई हम ड्रग लेते हैं तो इस लिए गए ड्रग का बॉडी के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, इसकी स्टडी को हम बोलते हैं pharmacodynamic. What does drug do to the body is called dynamic. और डायनेमिक में जो पहला वर्ड डी है वो यही दिखाता है कि ड्रग क्या करता है आपकी बॉडी के साथ। अब ड्रग बॉडी के साथ क्या करता है, अगर आप बोलेंगे कि आपकी तबीयत को ठीक करता है तो ये फिफ्टी परसेंट सही आंसर है, क्योंकि फिफ्टी परसेंट सही आंसर ये भी होगा कि ड्रग आपके बॉडी को वो भी इफेक्ट शो करता है जो आप ड्रग से एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते हैं। यानी कि अगर हम बात करेंगे फार्माकोडायनेमिक की तो it is a pharmacological response. अब ये फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स या तो डिजायरेबल भी हो सकता है या तो अनडिजायरेबल इफेक्ट हो सकता है। अगर आपको सर में पेन हो रहा है तो आप एंटी एनाल्जेसिक ड्रग लेते हैं जो पेन को ठीक कर सकता है, ये उसका इफेक्ट होगा डिजायरेबल। लेकिन उस सर दर्द को ठीक करने के साथ साथ गलती से अगर आपकी बॉडी में वोमिटिंग कॉज करता है जस्ट because of drug, तो ये आपका अनडिजायरेबल इफेक्ट है। लेकिन हम दोनों को, चाहे वो डिजायरेबल हो चाहे अनडिजायरेबल हो, दोनों का हम बोलेंगे फार्माकोडायनेमिक रिस्पॉन्स या pharmacodynamic effect of the particular drug. तो ये हो गई Pharmacokinetic और फार्माकोडायनेमिक। अब मेन पॉइंट पे आते हैं, what is drug interaction and क्यों दो टाइप से इसको डिवाइड किए गए हैं। Drug interaction में ड्रग का मतलब आपको मालूम है, इंटरैक्शन का मतलब होता है इंटरएक्शन, एक दूसरे के साथ एक्शन। तो यही वर्ड आपको बता रहा है कि इंटरैक्शन कभी भी एक के बीच में नहीं होगा। इंटरैक्शन होने के लिए उस ड्रग को किसी दूसरे ड्रग की आवश्यकता होगी या उस ड्रग को किसी दूसरे सब्सटेंस, चाहे वो फूड मटेरियल हो, एनवायरमेंटल सब्सटेंस हो, वो ग्लासवेयर्स हो या कोई भी हो, इंटरैक्ट करने के लिए कम से कम दो ऑब्जेक्ट की जरूरत होगी तो ज्यादा अच्छा होगा। ड्रग के साथ कोई दूसरा ऑब्जेक्ट, चाहे वो आपका दूसरा ड्रग ही क्यों ना हो, इन केस ऑफ पॉलीफार्मेसी आपका जी I T में लिया हुआ फूड ही क्यों ना हो, या बाहर बिना लिए उस ड्रग को जो प्रिपेयर कर रहे हैं कंटेनर में होता है वहां क्यों ना हो, तो ड्रग का किसी दूसरे सब्सटेंस के साथ इंटरैक्ट करना इसके कहलाता है Drug interaction. और अगर ये drug interaction pharmacokinetic profile को अफेक्ट कर रहा है, यानी कि जब दो ड्रग के बीच में इंटरेक्शन होगा या जब ड्रग फूड के बीच में इंटरेक्शन होगा या ड्रग का किसी और सब्सटेंस के साथ इंटरेक्शन होगा और उसके इंटरेक्शन होने की वजह से उस ड्रग का Absorption, Distribution, Metabolism या एलिमिनेशन अफेक्ट हो रहा होगा, तो इसको हम बोलेंगे pharmacokinetic type of drug interaction. लेकिन अगर हम बात करते हैं किसी दो ड्रग के लेने पे, ड्रग और फूड के लेने पे उस ड्रग के एक्शन पे चेंजेस हो रहा हो, कुछ एक्शन ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स हो कर रहा हो जो आपके लिए बेनिफिट हो, या तो दो एक्शन की वजह से आपकी बॉडी को कुछ नुकसान हो रहा हो या अनवांटेड इफेक्ट मिल रहे हो, तो इन दोनों तरह के इफेक्ट हम बोलेंगे pharmacodynamic type of drug interaction, क्योंकि ये ड्रग के एक्शन को एक्शन को अफेक्ट कर रहा है, बढ़ा भी सकता है और घटा भी सकता है। तो इस तरह की स्टडी कहलाएगी pharmacodynamic type of drug interaction. तो अब आपको समझ में आ ही गया होगा कि Drug interaction को हम मोटे तौर पे दो टाइप में क्यों और कैसे डिवाइड कर सकते हैं। तो इसलिए जब ड्रग बॉडी के ए डी एम के साथ अफेक्ट करें, simply known as pharmacokinetic type of drug interaction. जब ड्रग दूसरे ड्रग के साथ मिलकर के एक दूसरे के एक्शन को अफेक्ट करें, अल्टर करें, तो वो कहलाता है pharmacodynamic type of drug interaction. इन्हीं दोनों को कॉन्सेप्ट को समझाते हुए हमने एक डेफिनेशन लिखा हुआ है जो अब आपको बहुत सिंपल सा है, याद करने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो drug interaction is a kind of reaction in which one drug can affect the action potency or uh, availability of the different type of drug or another drug. जब एक ड्रग दूसरे ड्रग के फार्माकोलॉजिकल प्रोफाइल को अफेक्ट कर सकता है, वो वो ड्रग भी हो सकता है, वो फूड भी हो सकता है, तो इस तरह की स्टडी का हम कहते हैं Drug interaction.
अब Drug interaction के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ये पॉइंट्स ये हैं कि साइट ऑफ एक्शन में पहले हम देख सकते हैं कि Drug interaction किस तरह का हो सकता है। Drug interaction बेसिकली दो तरह से हो सकते हैं, या तो वो Drug interaction आपके लिए बेनिफिशियल हो या वो Drug interaction आपके लिए हार्मफुल हो, दोनों हो सकते हैं। अगर हम बात करते हैं बेनिफिट इफेक्ट की तो हमारे पास कुछ एग्जांपल हैं। जैसे आप बात करेंगे अगर हाइड्रेलाजिन प्लस प्रोप्रानोलोल दो की एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग हैं और हम जब इन दोनों को कंबाइंड रूप से देते हैं तो इनकी इफिकेसी बढ़ जाती है। और इसको हमने समझाया हमारे प्रीवियसली वीडियो में, that's called combined effect of drug, उसमें हमने बात किया था additive effect, synergistic effect, super additive effect और एंटागोनिस्टिक इफेक्ट। आप वो भी हमारे चैनल में जाकर के प्लेलिस्ट में देख पाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके बाद हम बात करते हैं इसके एक्शन की, तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन एक्शन है वो काफी अच्छा इफेक्टिव होगा और ये आपने कई जगह देखे होंगे। दो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग को मिक्स करते हैं हम, एक स्टैंडर्ड गाइडलाइन के हिसाब से एंटी ट्यूबरक्लोसिस ड्रग को मिक्स करते हैं हम, anti hypertensive anti diabetic drug को मिक्स करते हैं, इवन दो एंटी डायबिटिक ड्रग को मिक्स करते हैं। ये इन दोनों के पोटेंसी को इंक्रीज करता है, जो कि हमने बताया है कंबाइंड इफेक्ट ऑफ ड्रग के बारे में। जो दूसरा होता है वो है हार्मफुल इफेक्ट। जब दो ड्रग आपस में इंटरेक्ट करें या जब एक ड्रग किसी बॉडी के प्रेजेंट दूसरे फ्लूइड यानी कि बॉडी के साथ जो जी I T में फ्लूइड प्रेजेंट है, फूड मैटर प्रेजेंट है, उनके साथ इंटरेक्ट करें और उनके इंटरेक्शन करने की वजह से हमें अनवांटेड इफेक्ट मिले या जो अनडिजायरेबल इफेक्ट मिले वो हार्मफुल इफेक्ट कहलाता है। उस एग्जांपल की अगर आप बात करते हैं तो आयरन सॉल्ट और टेट्रासाइक्लिन दोनों जब इंटरेक्ट करेंगे, अगर हमने आयरन कंटेनिंग कोई सब्सटेंस लिया है, एंटासिड लिया है या कुछ और आयरन की प्रिपरेशन लिया है और हम टेट्रासाइक्लिन लेते हैं तो इन दोनों का प्रेसिपिटेशन हो जाएगा और एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन कर लेंगे, जिसकी वजह से जो सॉल्ट बनेगा वो इनसॉल्युबल हो जाएगा और इनसॉल्युबल होने से वो ड्रग एब्जॉर्ब नहीं होगा, क्योंकि आप बहुत अच्छे से जानते हैं जब तक कोई भी सब्सटेंस सॉल्यूट में डिसॉल्व नहीं होगा उस ड्रग का Absorption नहीं होगा और जब Absorption ही नहीं होगा तो फर्दर डी एम ई यानी कि Distribution, Metabolism और एलिमिनेशन कहां से होगा और एट the last आपको Pharmacokinetic Drug Interaction मिल जाएगा। ये है हमारे साथ कुछ प्रॉब्लम। अब हम बात करते हैं मेन और अगले पॉइंट की, साइट क्या हो सकता है Drug interaction का। साइट मतलब Drug interaction कहां हो सकता है। ऑब्वियसली Drug interaction के इंटरेक्शन होने की दो मेन साइट है, एक है इन विट्रो और दूसरा है इन वीवो। ये जो दो वर्ड हैं लैटिन वर्ड, आप समझ चुके होंगे, फर्स्ट सेमेस्टर से आपने सुना होगा जब ए पी एच सी पढ़े होंगे या जब आप फार्माकोलॉजी के पहली बार पढ़े होंगे तो ये कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी आपने पढ़ा होगा और हमने इसके ऊपर फ्री पी डी एफ में अपलोड किया हुआ है two hundred terms and their explanation use in pharmacology, तो वो भी आप हमारे ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। सो इन विट्रो मतलब होता है सेल के बाहर और इन विवो मतलब होता है सेल के अंदर। अब ये सेल के अंदर और सेल के बाहर का इंटरेक्शन से क्या लेना देना है। अगर हम दो ड्रग को सेल के बाहर यानी कि हमारी बॉडी से बाहर कोई कंटेनर लेते हैं, इस कंटेनर में दो ड्रग को मिक्स करते हैं, जब इन कंटेनर में दो ड्रग को मिक्स कर रहे हैं और इन दोनों का इंटरेक्शन हो और उन दोनों के इंटरेक्शन से हो सकता है वो पॉइजनस सब्सटेंस बन जाए, तो इस तरह का इंटरेक्शन हम कहेंगे इन विट्रो इंटरेक्शन। और यहाँ पे हमने समझाया है उसको कि अगर हम दो ड्रग या दो से अधिक ड्रग को कंटेनर में मिक्स करते हैं ताकि मिक्स करने के बाद उसको हम बॉडी में इंजेक्ट कर सकें या इंटेक कर सकें, तो वो इंटरेक्शन कहलाएगा इन विट्रो। एग्जांपल है पेनिसिलिन और जेंटामाइसिन।
इसलिए इंपॉर्टेंट चीज है कि पेनिसिलिन और जेंटामाइसिन को कभी भी मिक्स नहीं करना चाहिए। This could be one of the important question for the pharmacy entrance exam, the which of the following drug can not be mix together, the penicillin and gentamicin, ये दोनों कभी मिक्स नहीं करने चाहिए। तो अब हम बात करते हैं इन विवो की। अगर इन दोनों को मिक्स करने से कोई प्रॉब्लम नहीं है या दो ड्रग हम ऐसे लेते हैं इनको आपस में रखने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो जब दोनों को लेते हैं और जब दोनों सॉल्युबल होते हैं और दोनों के मॉलिक्यूल्स आपस में बाइंड होकर के इस तरह का अनवांटेड इफेक्ट शो करते हैं, या तो वो ड्रग आपकी बॉडी में प्रेजेंट फूड के साथ कोई इंटरेक्ट करता है, या जब हम पॉलीफार्मेसी बात करते हैं, जब एक प्रिस्क्रिप्शन में मोर देन टू या थ्री ड्रग होते हैं और हम सबको साथ में ले लेते हैं, तो ये आपस में जो ड्रग जो अलग अलग पैकेज में थे, अलग अलग स्ट्रिप में थे, उनको लेकर के जब आपकी बॉडी में जाएगी और बॉडी के फ्लूइड के साथ डिसॉल्व होंगे, सब एक साथ मिक्स हो जाएंगे, मिक्सचर बन जाएगा, Solution बन जाएगा। अब जो इंटरेक्शन कॉज होगा जिसकी वजह से आपको अनवांटेड इफेक्ट मिलेंगे, वो आपका कहलाएगा in vivo type of drug interaction. इसी चीज को समझाने के लिए हमने यहाँ पे एक रफ डायग्राम बनाया हुआ है। ये रफ डायग्राम आपको in vitro, in vivo, pharmacokinetic, इन तीन चीजों को अच्छे से एक्सप्लेन करेगा। यहाँ पे आपने देखा कि हम कंटेनर में मिक्स कर रहे हैं और इनकी मिक्स करने की वजह से कोई इंटरेक्शन हो रहा है, प्रेसिपिटेशन हो रहा है या कोई दूसरे दिक्कतें आ रही हैं, simply known as in vitro drug interaction. अगर आप उसको बॉडी में लेते हैं, बॉडी में प्रेजेंट फ्लूइड के साथ या दूसरे ड्रग के साथ ये इंटरेक्ट करेगा, simply known as in vivo interaction. अब हम बात करते हैं डिटेल से Pharmacokinetic टाइप ऑफ इंटरेक्शन में। इसमें आप देखेंगे कि जब हम दो ड्रग लेते हैं और इन दोनों ड्रग को जब हम बॉडी में इंसर्ट करते हैं या इसको इंटेक करते हैं, तो ये ड्रग दूसरे ड्रग के साथ या ये ड्रग जी I T में प्रेजेंट दूसरे फूड के साथ इंटरेक्ट करेगा और एग्जांपल के लिए वो उसके बाइंडिंग को, उसके पी एच को, उसके Absorption को अफेक्ट करेगा और अगर अफेक्ट करेगा तो Absorption जो कि Pharmacokinetic का पहला पैरामीटर है ए, उसको अफेक्ट करेगा। Then उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में प्रॉब्लम होगी बाइंडिंग एफिनिटी की चेंज होने की वजह से। Distribution के बाद Metabolism में अफेक्ट कर सकता है। Metabolism में आप आगे देखेंगे Enzyme Induction और Enzyme Inhibition, इसके ऊपर भी हमने वीडियो अपलोड ऑलरेडी अपलोड कर चुका है। हर एक स्टेप की वीडियो हमने डिटेल में पहले से अपलोड किए हुए हैं। उसके बाद आप बात करते हैं एक्सक्रीशन की, तो इसके वीडियो भी अपलोडेड है। इस एक्सक्रीशन में ड्रग का कॉम्पिटिशन होगा सेम प्रोसेस को फॉलो करने के लिए, बॉडी से बाहर निकलने के लिए, तो इसकी वजह से उस ड्रग का जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है वो बढ़ जाएगा। इस डायग्राम से आपने अभी समझा कि ए डी एम ई यानी कि Pharmacokinetic Drug Interaction को कैसे समझा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं हमारे पॉइंट की, तो हमारा पॉइंट यही कहता है कि कितने टाइप के Drug Interaction हो सकते हैं और हमारे पास दो टाइप के Drug Interaction है, Pharmacokinetic और Pharmacodynamic. अगर Pharmacokinetic के बारे में आपसे पूछा जाता है तो ऐसा इंटरेक्शन जो कि ए डी एम ई को अफेक्ट करे, उसको हिंडर करे, अल्टर करे, वो कहलाता है pharmacokinetic type of drug interaction. और जो ड्रग ड्रग के बीच में हो या ड्रग के एक्शन को दूसरा ड्रग अफेक्ट कर रहा हो तो वो कहलाता है आपका Pharmacodynamic Interaction. हमने पहले ही कहा है कि आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिर्फ pharmacokinetic type of drug interaction. तो चलिए स्टार्ट करते हैं Pharmacokinetic के अंदर ए डी एम ई को लेकर के किस किस तरह के इंटरेक्शन हो सकते हैं और इसके क्या क्या पॉसिबल कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Absorption की, क्योंकि ए डी एम ई का पहला पॉइंट ही ए है, Absorption है।
अब देखिए, अगर कोई ड्रग किसी दूसरे ड्रग के साथ या कोई ड्रग किसी फूड के साथ कुछ ऐसा रिएक्शन करता है जिसके कारण से इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बनेगा, तो सॉल्युबल नहीं होने की वजह से वो ड्रग हमारे बॉडी में एक्शन के लिए अवेलेबल नहीं होगा और वो ड्रग हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में नहीं पहुंचेगा और हमको उस ड्रग का कोई भी इफेक्ट नहीं मिलेगा। तो एग्जाम्पल की अगर आप बात करते हैं, बाइंड हो जाएंगे जब आयरन और एंटासिड जब आपस में बाइंड होंगे, जब हम दोनों कंटेनिंग प्रिपरेशन को लेते हैं या एंटासिड लेने के बाद कोई आयरन प्रिपरेशन लेते हैं या आयरन का प्रिपरेशन लेने के बाद हम कोई एंटासिड लेते हैं, तो दोनों का कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हो जाएगा और वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे और उसकी वजह से फर्दर Distribution Metabolism भी नहीं हो पाएगा। दूसरा एग्जांपल की अगर बात करते हैं तो कुछ ड्रग ऐसे होते हैं जो गैस्ट्रिक पी एच को अल्टर कर सकते हैं, मॉड्यूलेट कर सकते हैं और उसकी वजह से जो डिफरेंट एक्शन है किसी दूसरे ड्रग के वो अफेक्ट हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर कोई ड्रग हाईली एसिडिक कंडीशन में एब्जॉर्ब होता है बट एंटासिड लेने की वजह से हमारे जी I T का पी एच बढ़ गया है, पी एच बढ़ गया है मतलब एसिडिटी कम हो गई है, बेसिसिटी बढ़ गई है, तो उस ड्रग का एक्शन नहीं मिलेगा। Antacid generally gastric acid P H को बढ़ाता है। एंटासिड मतलब यही होता है एंटी एसिड, जो एसिड के अगेंस्ट में काम करे। एसिड तभी होगा जब पी एच कम होगा, तो एंटासिड लेंगे तो पी एच ऑब्वियसली बढ़ जाएगा। तो इस बढ़े हुए पी एच के कारण से कुछ ड्रग ऐसे होते हैं, जैसे अगर बात करते हैं एग्जांपल के लिए तो एंटीकोगुलेंट होते हैं जो अपना एक्शन नहीं शो कर, कर पाएंगे क्योंकि वहां पे जी I T का पी एच बढ़ गया है, यानी कि नेचर उसका बेसिक थोड़ा सा हो गया है। अगली बात करते हैं जो गैस्ट्रिक मोटिलिटी को अफेक्ट करे, इंटरचेंज करे, अल्टर करे। गैस्ट्रिक मोटिलिटी मतलब क्या होता है? गैस्ट्रिक मोटिलिटी एक जी I T के मूवमेंट है जिसको हम लोग बोल सकते हैं एम्प्टिंग टाइम। जब हमारा जी I T का कंटेनिंग फूड एम्प्टी हो जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन टुवर्ड आगे बढ़ता है ताकि वो आगे जाकर के बॉडी से बाहर एलिमिनेट हो सके। तो यहाँ पे हमने बताया कि एट्रोपिन और मॉर्फिन को अगर हम साथ में देते हैं या थोड़े कुछ शॉर्ट इंटरवल के बीच में देते हैं तो ये गैस्ट्रिक एम्प्टिंग को स्लो कर देंगे और इसकी वजह से उसका Absorption भी स्लो हो जाएगा। और एग्जांपल हमारे पास परगेटिव के भी हैं, ऐसे ड्रग जो बॉडी के परगेशन का काम करते हैं, मतलब इवैक्यूएशन टाइम को बढ़ा देते हैं, एम्प्टिंग टाइम को इंक्रीज कर देते हैं, तो वो ड्रग को साथ में लेकर के बॉडी से बाहर एलिमिनेट हो जाएगा और उस ड्रग का हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ कॉन्टेक्ट टाइम कम हो जाएगा और कॉन्टेक्ट टाइम कम होने की वजह से ज्यादा टाइम तक कॉन्टेक्ट नहीं रहेंगे और उनका Absorption भी कम हो जाएगा। इस तरह से कुछ Drug interaction Absorption को अफेक्ट कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं अगर Distribution की, ये एग्जांपल देखा हो आपने, वो Absorption को अफेक्ट कर रहा था। कुछ एग्जांपल ऐसे हैं जो Distribution को अफेक्ट कर सकते हैं। Distribution मतलब होता है कि एक ड्रग का दूसरे कंपार्टमेंट में मूव करना, और जब हमारे ड्रग प्रोटीन के साथ बाइंड होते हैं तो वो प्रोटीन ड्रग कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं और वो एक दूसरा एक्शन शो कर सकते हैं। अगर हम इसको हमने देख समझना चाहते हैं तो आप Distribution का पूरा पहले जो वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे एग्जांपल की बात करते हैं तो competition for the plasma protein binding can result into a displacement. अगर आप एग्जांपल की बात करेंगे तो हमारे पास एग्जांपल है warfarin is displaced by फेनाइल ब्यूटाजोन यहाँ पे एग्जांपल है। इस प्रोटीन बाइंडिंग साइट पे हमारा वारफेरिन बाइंड हुआ है और फेनाइल ब्यूटाजोन की एफिनिटी जो है वारफेरिन से ज़्यादा होती है, तो कॉम्पिटिटिव एंटागोनिस्ट कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन की वजह से ये फेनाइल ब्यूटाजोन आपके वारफेरिन को डिस्प्लेस कर देगा और खुद इसकी जगह बैठ जाएगा। इसकी वजह से उसका Distribution में अफेक्ट हो सकता है, उसकी अवेलेबिलिटी में अफेक्ट हो सकता है। अगला हम बात करते हैं Metabolism की। तो Metabolism एक ए डी एम ई का पार्ट है जो कि Pharmacokinetic का इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। इसके ऊपर हमने बहुत डिटेल से वीडियो अपलोड किया हुआ है, Metabolism के ऊपर भी अपलोड किया है, Enzyme Induction और Enzyme Inhibition के ऊपर भी अपलोड किया है, जिसको आप यहां से क्लिक करके देख सकते हैं और इसका डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप देख पाएंगे। Metabolism मतलब होता है कि एक ड्रग का दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होना, बायो ट्रांसफॉर्मेशन भी कैसे कहते हैं। इनएक्टिव से एक्टिव, एक्टिव से इनएक्टिव, एक्टिव से एक्टिव मेटाबोलाइट में भी कन्वर्ट हो सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं Drug interaction की, तो ये कुछ ड्रग ऐसे होते हैं जो हमारे मेटाबॉलिक एंजाइम, मैक्रोसोमल एंजाइम को अफेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे ड्रग दो कैटेगरी के होते हैं, एंजाइम इंड्यूसर और एंजाइम इनहिबिटर। अगर एंजाइम इंड्यूसर होंगे, इंड्यूस करेंगे इंटरेक्शन की वजह से, एंजाइम ज्यादा सिक्रीट होगा, जल्दी Metabolism होगा, जिससे वो ड्रग का इफेक्ट कम हो सकता है। और अगर एंजाइम इनहिबिटर है, एंजाइम नहीं बनाने देंगे तो उस ड्रग का Metabolism प्रॉपर नहीं होगा, तो भी हमको ड्रग इफेक्ट नहीं मिल सकता है। तो इसके ऊपर डिटेल वीडियो आप हमारे प्रीवियसली वीडियो में देख सकते हैं, आपको और अच्छे से इसमें पूरा तरह से क्लियरली समझाया गया है दोनों में क्या डिफरेंस है। उसके बाद हम बात करते हैं एक्सक्रीशन की। तो एक्सक्रीशन ऑल्दो सबसे लास्ट में रखा जाता है, ए डी एम ई में आखिरी हिस्सा है, बट सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है, क्योंकि जब तक कोई भी ड्रग का मेटाबोलाइट बॉडी से बाहर नहीं निकलेगा, टॉक्सिसिटी बॉडी से बाहर नहीं निकलेगी, हमारे लिए प्रॉब्लम हो सकता है। Accumulation can be dangerous. So ऐसे कंडीशन को हमको बॉडी से बाहर निकालना है, so we have to follow the excretion process. But कभी कभी ऐसा होता है कि दो ड्रग आपस में मिलकर के या एक ड्रग बॉडी के प्रेजेंट में बॉडी के प्रेजेंट दूसरे फ्लूइड के साथ इंटरेक्शन करेगा और दोनों एक दूसरे के जो एलिमिनेशन पाथवे है उनको फॉलो करेंगे, और इसकी वजह से ऐसा होगा कि दोनों में से किसी एक का या तो दोनों का ड्यूरेशन ऑफ एक्शन बढ़ जाएगा और इसकी वजह से उस ड्रग का इफेक्ट थोड़ा लंबा हो जाएगा, जो कि फार्माकोलॉजिकल प्रोफाइल के एक विंडो है, थेरेपेटिक विंडो, उसको क्रॉस कर जाएगी। तो इस तरह से हमने देखा कि ड्रग का pharmacokinetic type of drug interaction कैसा होता है, क्या होता है। आज के वीडियो के लिए पहले पार्ट के लिए इतना काफी है Pharmacokinetic Drug Interaction. अगले वीडियो में हम बात करेंगे pharmacodynamic type of drug interaction. Thank you very much friend for watching this video. आपको हमारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं फार्माकोलॉजी के, फार्माकोग्नोसी के, जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हमारा प्रयास यही रहता है कि किसी भी चीज़ को बहुत सिंपल तरीके से आपको एक्सप्लेन करें, ताकि आपको कभी भी किसी चीज़ को याद ना करना पड़े, आप समझ करके खुद अपने वर्ड में इसको एक्सप्लेन कर सकें। Thank you very much for watching this video. Please be supportive and please be connected. Thank you again.